सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल एक्जाम मंथन 24-7 को और बेल आइकन दवाना ना भूलें जिससे आपको हमारी सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहें हलो इस्टुएंट मैं विकार साथ सभी का एक्जाम मंथन पर सौगत करता हूँ देखिए हमें हिंदी पढ़ रहे हैं और हिंदी के अंतरकत जो आज की हमारी क्लास है वो क्लास नमर चार है चौती हमारी क्लास है इससे पहले हमने संग्या, सर्बनाम और कारकों पर बात कर ली थी बड़े अच्छे से डीटेल में सबीने वीडियो देख ली होगी, उम्मीद करता हूँ और जिन्होंने नहीं देखिए हैं वो आई बटन पर किलिक करके सीधा प्ले लिस्ट पर जा सकता है और उन वीडियो का आराम से देख सकते हैं इस वीडियो के बाद ठीक है, आज का हमारा टॉपिक जो है, वो है वाच्छे देखिए हिंदी में वाच्चियों से बहुत ज़्यादा कुछन पूछे जाते हैं कोई सेंटेंस दे देगा और उसमें पूछ लेगा इसमें कौन सा वाच्चे है ठीक है ना, करम वाच्चे, करित्र वाच्चे या फिर भाव वाच्चे इन तीनों मैं से कोई सा एक पूछेगा, तो हमें पता होना चाहिए आखिरकार वाच्चियों को किस प्रिकार पहँचाना जाता है ठीक है आज हम वाच्चियों पर बात करने वाली है सबसे पहले उनके पिरकार और उसके बाद एक एक वाच्चे पर बात करेंगे डीटेल में और साथ के साथ एक्जामपल भी हम देखती हुए चलेंगे ठीक है अभी हमारे 4-5 टॉपिक और हो जाएं फिर हम इसका लेंगे टेस्ट तो आप सभी वीडियो को कम्पलीट देखते रहें और अपना रिवीजन करते रहें एक किताब आती है आदित्य पब्लिकेशन के नाम से आप उसे ले सकते हैं उसे आपकी प्रेक्टिस बहुत अच्छी होगी उसमें कुशन्स हैं तो उससे आपकी प्रेक्टिस होगी कंसेप्ट के लिए नहीं बलकि वो प्रेक्टिस के लिए बहुत अच्छी बुक है ठीक है और यह हिंदी क्लास है यह आपके सभी एक्जाम जैसे कि हमारा UPSI है, Jail Warden है, Fireman है, Teaching एक्जाम है और जितने भी State Government की एक्जाम होते हैं सभी के लिए useful रहेगी तो आपको यह complete देखनी है वीडियो जैसे कि हमारा कोई भी form भरा हो अपने जिसमें हिंदी आती हो उन सभी एक्जामों के लिए useful है यह ग्लास, ठीक है, तो आईए आज का हम topic सुरू करते हैं जिसके अंतरगत हम पढ़ने वाले हैं वाच्चे, सबसे पहले समझते हैं कि वाच्चों के भेद कितने होते हैं तो वाच्चे हमारे तीन प्रकार के होते हैं किरत्र वाच्चे, करम वाच्चे और भाववाच्चे ठीक है न, करत्र वाच्चे का मतलब है करता के आधार पर जिसमें किरिया बदली जाए करता के आधार पर किरिया में परिवर्तन हो, वो करत्र वाच्चे करम बाच्चे मतलब करम के आधार पर किरिया में परीवर्तन हो वो होते हैं हमारे करम बाच्चे यदि हम बात करें भाव बाच्चे की तो भावनाओं के आधार पर किरिया में होने वाले परीवर्तन ही क्या कहलाते हैं कृत्रवाच्चे की बात करें, तो मैंने अभी बताया, जिन वाक्यों में किरिया करता के अनुसार बदलती है, वहाँ पर कृत्रवाच्चे होता है, सबसे पहली मेरी एक बात सुनिएगा, देखिए, राम पत्र लिखता है, यह sentence लिखा हुआ है, राम पत्र लिखता है, ठीक कर रहा है तो राम हुआ हमारा करता ठीक है यदि बात करें लिखा क्या जा रहा है यानि करम क्या किया जा रहा है करम मतलब कारे क्या किया जा रहा है तो कारे किया जा रहा है पत्र लिखने का तो पत्र हुआ हमारा करम ठीक है यदि बात करें क्रिया तो क्रिया हुई हमारे लि करता के अनुसार हमारी किरिया चले तो हमारा किरित्रवाच्य होगा ठीक है दोन पर आते हैं सबसे पहले तो हमारा जो पहला सेंटेंस वो है राम पत्र लिखता है ठीक है तो आपने देखा राम पत्र लिखता है तो यहां पर हमारा किरिया जो है वो राम के आधार पर है मैंन लिखता, यानि करता के आधार पर हमारी क्रिया बदल रही है, जैसे मोहन खेलता है, इसे समझेगा, मोहन खेलता है, जैसे कि मोहन खेलता है, ठीक है, दूसरा लेता हूँ मैं, रमा खेलती है, अब इसमें देखिएगा, यह हमारी क्रिया, ठीक है न, यह हमारा करता, यह हमारी क्रिया, देखिए, मोहन के अनुसार आई हमारी खेलना और रमा के अनुसार्च क्योंकि वो इस्त्री लिंगती तो खेलती किरिया यानि मोहन और रमा दोनों करता है और करता के आधार पर हमारी किरिया में परिवर्तन हो रहा है ठीकि ना तो वो कौन सा होगा वो किरित्र वाच्चे होगा यानि करता के आधार पर किरिया में होने वाले परिवर्तन को ही किरित्र वाच्चे कहते हैं आप सीधा सीधा यह समझे यदि पत्र के आधार पर किरिया में परिवर्तन हो रहा होता तो वो कहलाता हमारा करम वाच्चे क्या कहलाता करम वाच्चे जैसे कि next हम देखते हैं दूसरा है हमारा करम वाच्चे, जिन वाक्यों में किरिया करम के आधार पर बदले, वो कहलाते हैं हमारे करम वाच्चे, जैसे कि मैंने आपको बताया था, राम पत्र लिखता है, इसमें राम हुआ हमारा करता, हम कारे क्या कर रहे हैं, पत्र लिखना, तो पत्र हुआ हमारा क किरिया क्या कर रहे हैं लिखने की तो लिखना हुआ हमारा किरिया करता किरिया करम आप आराम से पहचान सकते हैं ठीक है तो करम वाच्चे क्या है करम वाच्चे है जिन वाक्यों में किरिया करम के आधार पर बदले ठीक है जैसे कि पत्र लिखा जाता है ठीक है पुस्तक पढ जाता है, वही पर हमने पुस्तक ली जो कि एक female gender की तरह यूज की जाती है तो उसके आदार पर हमारी किरियाई जाती, ठीक है न, और पत्र और पुस्तक हमारी क्या है करम है, क्योंकि लिखنا हमारी कृिया हुई और इसमें जो पत्र है हमारा वो है करम क्योंकि पत्र लिखने का काम क्या है लिखा क्या जा रहा पत्र लिखा जा रहा तो वो हमारा करम हुआ इसमें पढ़ी क्या चीज जा रही पुस्तक पढ़ी जा रही है तो पुस्तक हमारा करम हुआ तो किरिया हमारी पत्र और पुस्तक के आधार पर बदली जा रही है इसलिए ये होंगे हमारे करम वाच्चे जैसे कि गैंद खेली जाती है गैंद खेली जाती है तो गैंद के आधार पर हमारी किरिया डिफाइन हो रही है ठीक है ना? गैंद खेली जाती है यहाँ पर कुछ और रख दीजिए, वो भी चिंज हो जाएगा जैसे कि पत्र बच्चों के द्वारा लिखा जाता है इसमें भी क्या है? किसके अधार पर किलिया चल रही है? करम के अधार पर हमारी किलिया चल रही है ठीक है? तो आपको याद रखने है यह एक्जामपल है करम वाच्चे के ठीक है ना? करम वाच्चे के एक्जामपल है नेक्स हम देखते हैं, लास्ट है हमारा भाववाच्चे जहां पर किलिया करता और करम को छोड़कर जहां पर किलिया करता और करम को छोड़कर भाव के आधार पर बदलने लगे ठीक है ना ये बताया जाता है भाववाच्चे में ठीक है तो भाववाच्चे सीधे-सीधे ये बताते हैं काम हुआ या नहीं हुआ ठीक है जैसे कि मैंने पुछा आप कैसे हो आपने कहा मैं आप अच्छा हूँ ठीक है इसमें क्या होगा इसमें भाव वाच्चे होगा तो कि भाव के आधार पर बाते कहीं जा रही है जैसे कि उससे बैठा नहीं जाता ये भी एक भाव वाच्चे है उससे बैठा नहीं जाता ठीक है नेक्स नम ले उससे खाना खाया नहीं जाता ये भी हमारा negative sentence है और इस मुझसे चला जाता है इस प्रिकार के जितने भी वाक्य होते हैं जिन में ये बताया जाता कि मुझसे काम हो रहा है या नहीं हो रहा है ये सब ही होते हैं हमारे भाव वाच्चे क्योंकि इने में जो किरिया चलती है वो भाव के आधार पर चलती है किसके आधार पर भाव के आ ठीक है क्रित्र वाच्चे है हमने क्या पढ़ाता यानि जिसमें किरिया करता के आधार पर बदले वो क्रित्र वाच्चे करम वाच्चे में यदि किरिया करम के आधार पर बदले तो करम वाच्चे यदि किरिया भाव के आधार पर बदले तो भाव वाच्चे करित्र कहलाते हैं जैसे कि राम पत्र लिखता है इसमें पत्र जो है हमारा वो करम है ठीक है लिखना जो है हमारी किरिया है और राम क्या है हमारा करता है ठीक है तो राम के आधार पर लिखता और यहीं पर मैंने एक female gender लिया सीता तो उसके आधार पर करता के आधार पर किरिया भी हमा यह होगा, यह होगा हमारा किरित्र वाच्चे है, ठीक है, next हम लेते हैं करम वाच्चे, जिन वाक्यों में किरिया करम के आधार पर बदले, करम के आधार पर बदले, जो हम कारे कर रहे हैं, उसके आधार पर बदले, तो वो कहलाते हैं करम वाच्चे, जैसे की, पत्र लिखा जाता है पत्र लिखा क्या जाता है पत्र तो पत्र हुआ हमारा करम और उसके अधार पर आया जाता है यहीं पर मैंने फीमेल जेंटर पुस्तक लिया तो पुस्तक पढ़ी जाती है यानि पुस्तक यानि करम के अधार पर जाती आया और करम के अधार पर यहां पर जाता आया ठीक है ना जैसे गेंद खेली जाती है तो खेला क्या जा रहा है गेंद गेंद हमारी करम है तो करम के अधार पर यहां पर आया जाती ठीक है जाती यहीं पर आप कोई बेल जेंटर ले लिजिए तो उसके अधार पर जाता आ जाएगा जो करम होगा ठीक है जैसे कि हम कह दे आ आप कुछ भी लेजिए, समोसे बनाई जाते हैं, समोसे बनाई जाते हैं, तो समोसे क्या है, करम है, इसे बनाने का हम काम कर रहे हैं, तो करम हमारा समोसा हुआ, यदि हम ले ले हैं, पर जलेवी बनाई जाती हैं, तो जलेवी के आधार पर जाती, और समोसे के आधार पर जात तो यहाँ पर जाता आया क्योंकि पत्र के आधार पर अब देख नेक्स देखना बच्चे क्या थे मेल थे अब नेक्स देखता हूं पत्र में मैंने पत्र ही रिया लेकिन यहाँ पर लड़किया ली लेकिन लिखा जाता है आया लड़कियों के आधार पर जाती नहीं आया जा करम के आधार पर क्रिया में परिवर्तन हो करम मतलब आप समझे जो हम काम कर रहे हैं वो करम है जैसे कि मैं आम खा रहा हूँ तो आम जो है वो करम है मैं क्या ओनूं करता हूँ और खाना क्या है क्रिया है ठीक है ना तो इसका मतलब जो हम काम कर रहे हैं उसके आधार पर किरिया बदले तो करम वाच्चा है और करता के आधार पर यानि जो काम कर रहा है उसके आधार पर किरिया चले तो किरित्र वाच्चा है और जब किरिया ना तो करम के आधार पर चले ना करता के आधार पर चले भगवान भरोसे चले यानि भावों के आधार चले भावनाओं में चले तो वो कहलाता हमारा भाववाच्च जैसे की भाववाच्च में ना तो क्रिया की प्रधानता होती है ना हमारे करम की प्रधानता होती है बलकि भाव की प्रधानता होती है जैसे कि इसमें केवल और केवल भावबाच्यों में ये बताया जाता है कि मुझसे काम हो रहा है या नहीं हो रहा है ठीक है बस बस ये बताया जाएगा ये समझ लीजिए कोई आपकी तवियत पूछ रहा है वो भावबाच्य है ठीक है आप किसी को कुछ बताना चाहरे है वो भाव वाच्चे है ठीक जैसे कि आप से डॉक्टर ने पूछा आप तवियत कैसी आप कहोगे अब मेरी तवियत में फायदा है भाव वाच्चे है क्योंकि आपने भाव से बताया इसमें कोई आपको किरिया नहीं करनी पड़ी बताने में कोई किरिया नहीं करनी पड़ी आपको ऐसा कोई कारे नहीं करना पड़ा आपने केवल बताया भाव से ठीक है उसी प्रकार उससे अब बैठा नहीं जाता ठीक है नेगेटिव सेंटेंस होंगे मुझसे अब खाया नहीं जाता ये भी भावी हुआ हमारा मुझसे बैठा नहीं जाता, मुझसे खाया नहीं जाता, अम मुझे तो रो ना आता है, इस प्रकार के जितने भी sentence होंगे, जो negative होंगे, जो अपनी दुख व्याधा सुनाते होंगे, सभी के सभी हमारे भाव बाच्चे में आएंगे, आप भाव बाच्चे को अलग से पहचान जाएंगे, sentence में अलग भाव दिखेगा, जैसे कि मुझसे अब खाना खाया जाता है, यानि क्या है, भाव बताना चाहरा का हाँ, मुझसे खाना खाया जाता है, ठीक है, मुझसे अब बैठा जाता है, जिसके अंतरकत हमने करत्र वाच्चे, करम वाच्चे और भाव वाच्चे को देखा, ठीक है, तो आप बताना वीडियो कैसी लगी, छोटी सी वीडियो थी, आप इसे चाहें तो 84 दिन में खतम कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आप इसी प्रिकार रेगुलर पढ़ते रहें, यकीन मानिएगा हिंदी पे अच्छी कमांड हो जाईए आपकी, आप अपने आप प्रेक्टिस सेट लगाएं, कोई दिक्कत आए तो मुझे बताएं, ठीक है नप्रेक्टिस सेट लगाकर देखें, कोई प्रॉब्लम आए तो फिर बताएं, बसरते आप अच्छे से वीडियो देखें, अब प्रॉब्लम नहीं आएगी, ये मेरी गारटिया, देखो, हर बुक में 5 से 10 परसेंट ऐसे कुश्चन्स होते हैं, जो कि उस बुक की अपनी गरीमा बनाते हैं, यानि वो राइटर खुद डालता है, हार्ड कुश्चन्स ताकि सभी स्टुडेंट उसे खरीदें, अरे इसमें तो हार्ड कुश्चन है, तो उनसे घवराना नहीं है, वो केवल आपकी कॉम्पेटिशन का 1% भाग है, उसे इग्नॉर करें, ठीक है ना, वो डीमोटिवेट कराकर बुक बेचने के लिए होते हैं, केवल और केवल, ये समझेगा, ठीक है, तो आप आदित्य पब्लीकेशन की बुक लेना, उसे आप कुश्चन लगाना, आदित्य पब्लीकेशन से आप आराम से कुश्चन लगा सकते हैं, अच्छी बुक है, कुश्चन लगाने के लिए, ठीक है ना, लुशेंट भी ले सकते हैं, लेकिन आदित्य पब्लीकेशन मैं प्रिफर करूँगा, उसे अच्छे से ले, कुश्चन लगाएं, चैप्टर वाइज कुश्चन है, बहुत अच्छे से लगाएं, कोई डाउट हो तो मुझे बताएं, ठीक है, नया एडिसन लेना, जिसमें कोई मिस्टेक ना हो, ठीक है, तो नेक्ट वीडियो मिलेंगे, तब तक आप नोट्स में ने डाल दिये, नोट्सों को डाउनलोड करके, अच्छे से पढ़ाई करना, ठीक है, नेक्ट वीडियो में जब तक ले कराऊ, तब तक आपका अच्छे से डिवीजन हो चुका हो, ये आपका काम है, ठीक है, तो नेक्ट वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए अच्छे से कीजी डिवीजन, थैंक यू यदि वीडियो अच्छी लेगे तो उसे लाइक करें चैनल पर जो नहीं हो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं थैंक यू मिलते हैं नेक्ट वीडियो होगे